हाला फ्रेंड्स वेल्कम टू प्रधान्स फ्लेवर आज हम बनाएंगे चना दाल और परबल की एक मज़िदार रिसिपी तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कुकर में चना दाल को सीटी लगा लेते हैं यह एक कप चना दाल को मैंने एक घंटे भीखो के रखा था थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्ती डाल देंगे ज्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि हमें बाद में भी नमक डालना है थोड़ा सा पानी डालके हम इसको सीटी लगा लेंगे एक सीटी तेज आँच में लाएंगे और फिर इसको सीम करके 10 मिन रखके फिर बन कर देना इसे हम सारे काट लेंगे आप चाहें तो खाली परवल भी डाल सकते हैं या फिर आप आलू भी डाल सकते हैं मैं आलू के साथ भी कर दियों इसे हमने सारे काट लिए कड़ी गरम हो गया है हम इस पर मस्टर्ड ओल डाल रहे हैं मस्टर्ड ओल से ही बहुत अच्छा लगता है आप चाहें तो कोई और भी तिल डाल सकते हैं इसमें आलू और पर्बल को सालो फ्राइ कर लेंगे आप चाहें तो डीप फ्राइ भी कर सकते हैं थोड़ा सा नमक डाल देंगे अगर आप सालो फ्राइ कर रहे हैं तो आप इसको सीम पे ही कीचिएगा है मारा आलू और पर्बल फ्राइ होके रेडी हो गया है इसको हम निक तोड़ा सा नमक डालेंगे अगर अधर क्लाउन हो गया है हम अधरक लसुन और मिर्ची को फूट के इसी टाइम पे डालेंगे याद रखेगा कि आप पेश्ट नहीं डालना तुट के डालने से इसका फ्लेवर अच्छा आएगा अप मिर्ची को कम जादा कर सकते हैं कस्थु की मैधी तोड़ा सा तोड़ा सा अछटा त्यद्न कि फूटक टाल एंगे थोड़ा सा लाल मिर्ची may अप याद रखकी हलदी और नमक तोड़ा करके डालना क्यायमि आपने दाल में भी डाल था तू बड़े साइस किप्ोकला चला लापे अच्छा लाउनगे और अधर। एक मिनिट के लिए इसको पकने देंगे हमारा टोमाटो पक गया अच्छे से इसी टाइम पे हम इसको अच्छे से चला लेंगे और आलू और पर्बल को जो फ्राय करके रखा था उसको डाल के अच्छे से चला लेंगे दाल को भी डाल देंगे देखिए हमारा दाल इतना पकना चाहिए को कर में ज्यादा इसको सीटी नहीं लगाना है यह तो यह पूरा गल्च आएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा अच्छे से चला के इसको ढवके दो मिनिट के लिए यहीपकने देंगे अभी चेक कर लेते हैं हमा रहा थोड़ा हो गया अच्छे से मसाले में मिल गया अभी इसमें हम पानी डाल देंगे करीब देड़ ग्लास हमने पानी डालाए अच्छे से चला के फिर इसको ढख के हमें पकाना आए कम से कम 10-15 मिनिट के लिए थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे यह मसाला हमने घर में ही तैयार किया आए हमरे दाल को चेक कर लेते हैं देखिए यह अच्छे से हो गया है अभी ज्यादा पानी पानी लग रा है परры हम इसको इस स्टेज बन करेंगे क्योंकि दाले चाना डाले तो यह पानी सोक कर लेता है बाद भी यह बहुत जा़दा गाढ़ा हो जाए इसको पांच मिन लिए इतना पानी पानी लग रहा था सारा सोक कर दिया और भी ऐसे ही रहेगा तो ये अच्छा लगेगा तो चलिए हम इसको फटा पर सॉर्प कर लेते हैं आप इस रेसिपी को घर में एक बार ट्राइ कीजिए और हमें कमेट कर जो के बताएं क्या को कैसे लगा थैंक यू